कि भोजपुरी हो जाए प्रयास कर रहे हो एक भोजपुरी आप लोगों के बीच में रख दूँ और ये जो तर्ज है इसको मैंने सबसे पहले अपने कुल गुरु श्री दादा हरकिशन जी के मुठ से सुना था ये मुझे बहुत अच्छी लगती है तो मैंने प्रयास किया है कि सुने आप लो आधने पापा जी बहुत अच्छा दादा जिगाय करते थे उनके जैसे तो नहीं लेकिन फिर भी प्रयास करेंगी अगर इसी गर्मी में ये दोनों चीजे मिल जाएं तो रगड के पीसाना हो गोरिया हो गोरिया हो गोरिया आम मह के चटनिया तै रगड के पीसाना हो गोरिया तैरा गड़ के पीसाना हो गोरिया अब देखिए ये तु तर्ज है बात में क्या ला रही हूं सुनिए जिस समय मा चंडिका ने माता काली को अपनी दोनों भावों के बीच से प्रकटाया और आदेश दे दिया ये जो राच्छस है जिसका नाम है रक्त भीज इसका अंत नहीं हो रहा क्योंकि इसको वरदान है इसकी जितनी भी रक्त की भूंदे धर्ती पर गिरेंगी उतने रक्त भीज का प्रादूर भाव होगा और जब प्राकट हो गया माता काली का माता चंडिका ने कह दिया कि आपको करना क्या है सुने मेरे पंक्त कहती है मैया चंडिका माता काली से कह रही है और कहने लगी क्या पहिने सुने वाचन वाओ माता चंडिका कह रहे है अरे पहिने सुने वाचन वाओ लेकिन आपको करना क्या है या पेटा क्या वहिने सुने वाचन वाओ काटा पापी के कर दनवा तई सम्हल के गूटाना इस राच्छस की रंट को गूटना यानि पीना तई सम्हल के गूटाना की खुनवा हब फुनवा, आरे फुनवा, टब के न धरणवा, चैसमल के घूनाणा तैसमल के घूटाना की खुनवा, तैसमल के घूटाना कि खुनावा टपके नाधरनवा तई सभलके कोगा बहुत अच्छा अमवा के चटने पीसे लाएं अब हुआ है बैतरी प्रयास रहा है बहुत बढ़िया और बैंजी ने कहा कि मुझे उन सब में ना गिनियेगा मैं पहले से नहीं गिनती हूं ना और उस तरह की जवाबी सारा बैंजी ने किया हकीकत तो यह किया मैं किसी से भी यह來 की नहीं करती इस तरह की करते हूं जिस तरह की कर रही हूं है और 서ल भूण बहुत मिलते हैं लेकर हम इस तरह से कर देते तो उसे तरह को आजाते हैं और क्या समझो समझो उस्तराई के इस तराई में आ जाते हैं कि कुछ अनौखा करके दिखाओ तो बात बने कुछ अनौखा कर दिखाओ तो बात बने हाँ अन्धों को आईना दिखाओ तो बात बने हाँ अरे सागर में दरिया हमेशा से मिला है अरे दरिया में सागर मिलाओ तो कोई बात बने हाँ दरिया एक कटपीस आया है इतनी हिम्मत नहीं है लेकिन फिर भी प्रियास करें है और क्या पैंजी का कटपीस आया है कि रगड के पीस आउना रगड के पीस आउना रगड के पीस आउना हो गुरिया ये गुरियाjust अम्म वां की चतन्या ये रगड के पीस आउना दोलिया आप्वाकी चतन्या इस अगार के पीछणा आए बद्या अमरा की चटनी आए अला कि यह चटनी पहली बार सुन रहे हैं तोड़ा हमने अभी तक सुना नहीं है लेकिन पिर किरपा है यह सब बाजे सरसुती की किरपा है कि आज आता थोड़ा सुने गए और क्या और क्या रगार के पीछणा आए बुर्या अमरा की चटनी आए रगार के पीछणा आए बुर्या कि अमरा की चटनी आए रगार के भी महार की सुना आए इसके ग geben और और गुश्वार कर दो यह मोश के काम आएगी जटनी अ अब खुन्वार टपके नाधरन बात ये समल के गुटना अब बहुत बढ़िया करपीस आया है चलिए जल्दी में अब कुछ ऐसे हम ला दें कि टपके नाधरन बात बैंजी सुनेगा आपने भोले माता भवानी के लिए दिखाया है मैं जवाम में ला रही हूं भोले नाध की तरफ से सुनेगा सुने जब अमरत निकला था तब तो सब जबट्टा मार रहे थे लेकिन जब बिस निकला बैंजी जब बिस निकला तो समने हाथ खड़े कर लिए और जब भोले नाध उस बिस को पीने के लिए तयार हो गए तो भो गएंजी तो प्रयास कर रही हूं सुनेगा सब करने लगे भोले नाध एक करपा करना बोले क्या तब क्रिया बैंजी सुनना जवाब अम तो फ्रशाया है कहरवाई आदे अर्वर सराद दीथिक लोह ना तो फोच्याया है कहरवा इसमल के पियला जहरवा जहरवा डब के नाधरनवा ये समल के पियला कहरवा इसमल के पियला जहरवा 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 डब के नाधरनवा इसमल के पियला क्योंकि सपनों की मंजिल पास नहीं होती जिन्दगी हर पल उदास नहीं होती अरे खुदा पर यकीन करना मेरे भाईयो इस वर पर यकीन करना मेरे भाईयो क्योंकि कभी कभी वो मिल जाता है जिसकी आस नहीं होती जहरवा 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 डब के नाधरनवा इसमल के हुआ है है कि अख जग दिस बाबा भा यह संरे जयर का नहीं हो पाते है है वह यह ग्रस्त होंकि बाबा है और गया तबीत है इनकी बाबा है अधने मारे जगदेश बाबा जुई रावतपूर क्रासिंग कानपूर आपके करकमलों से ये जवाब की पंक्तियों पर दोस्वे एक पत्मोद राये हैं धनवादे बहुत वो धनवादे ही ये रेढ़ा सान्वादे टेया हादे रहा ज राये है